आज मैं vart में खाए जाने वाले बहुत ही हेल्दी और testy से नाश्ते की recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आएगी और आप इसे ज़रूर से एक बार ट्राई करोगे, क्योंकि जितनी भी चीज़ें vart में खाई जाती है उसी से हमने इसको बनाया। बनाना बहुत आसान, 5 मिनट में बन के तैयार हो जाते हैं। हेल्थी तो है ही, testy भी है, तो इसको देखकर तो बिना vart वाले भी रह नहीं पाएंगे और इसको देख के तुरंत बनाकर इसको एंजॉय ज़रूर से करेंगे। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूं ये recipe आपको पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए बना लेते हैं vart का ये हेल्थी सा testy सा नाश्ता। तो इस testy और हेल्थी सा नाश्ता को बनाने के लिए हम लेंगे यहाँ पर सबसे पहले गैस पर चढ़ाएंगे एक पैन और मेजरमेंट के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक कटोरी और इसमें हम ले रहे हैं यहाँ पर samaa के चावल, यानी कि जिससे हम खीर वगैरह बनाते हैं, vart में इसको खाया जाता है, तो इसी से बनाएंगे हम आज ये testy और हेल्थी से नाश्ते को। कई तरीके का आटा आता है मार्केट में vart में खाए जाने वाला, आप उसका भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इस samaa के चावल हर जगह अवेलेबल होते हैं। मैंने क्योंकि इनको हल्का सा यहाँ पर धोकर थोड़ा सा पंखे के नीचे सुखाया था ताकि इसकी नमी चले जाए, इसलिए मैं हल्का सा इनको इस तरीके से गर्म कर रही हूँ और उसके बाद हम इसको ठंडा करेंगे, थाली या प्लेट पे निकाल लेते हैं। और जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तब हम इसको ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड करेंगे। नॉर्मली जैसे चावल का आटा हम ग्राइंड करते हैं उसी तरीके से samaa के चावल एकदम छोटे होते हैं। तो पैन अभी गर्म है, इसमें लेंगे हम आधी कटोरी के बराबर कच्ची वाली मूंगफली। इसको भी हम रोस्ट करेंगे और हल्का सा इसका छिलका निकलने देंगे। ज़्यादा इसको हम डार्क ब्राउन नहीं करेंगे और इसको जलाना भी नहीं है। और एक बार आप इसको vart में बनाकर रख दीजिएगा, यानी कि जो मूंगफलियां हैं ना इनको आप रोस्ट करके रख दीजिएगा, इसका छिलका हटाकर रख दीजिएगा। कई तरीके की रेसिपियों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो हमने इसका छिलका यहाँ पर हटाना है। इसको मैंने प्लेट पे रख दिया ताकि ये ठंडा हो जाए। इसका मैंने छिलके भी उठा लिए हैं। अब हम इसको ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और पल्स मोड पे एक दो बार इसको ग्राइंड करेंगे ताकि इसका चंक्स वगैरह रहें, बारीक सा पाउडर नहीं बनाना हमने। तो इसको मैंने ग्राइंड कर लिया तो इसको रख दिया मैंने कटोरी पे। और इसी ग्राइंडिंग जार में हम डालेंगे अपने samaa के चावल। ये पूरी तरीके से ठंडे हो गए। मैंने ज़्यादा इनको यहाँ पर भुना नहीं था, बस हल्का सा इसको गर्म किया था ताकि इसकी नमी चली जाए। हमने इसका चावल का आटा तो ग्राइंड कर लिया है। इसको हम थाली या प्लेट पे निकाल लेते हैं और आगे की प्रोसेस करते हैं। तो देखिए सेम तरीके से जैसे चावल का आटा होता है ना उसी तरीके का इसका भी आटा बनता है। आटा को रखते हैं साइड में। यहाँ पर मैं ले रही हूँ दही, ये टंगा हुआ दही है, आप नॉर्मल दही ले लीजिएगा। दही डालना ऑप्शनल है, तो दही का इस्तेमाल आप ज़रूर से कीजिएगा। जो हमारा आटा है उसमें यहाँ पर ये अच्छा सा फ्लफी बनेगा और इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा, तो दही का इस्तेमाल ज़रूर से करें। जैसे भी आप दही लेना चाहते हो उसी तरीके का आप दही ले लीजिएगा। दही को डालते हैं हम ग्राइंडिंग जार में और इस नाश्ते को थोड़ा सा चटपटा और तीखा बनाने के लिए हम एक ग्रीन वाली चिल्ली डालते हैं, या अपने हिसाब से आप कम और ज़्यादा भी कर सकते हो। तोड़ के डालेंगे।
कुछ पत्तियाँ साथ ही मैं यहाँ पर धनिया की भी डाल रही हूँ। ये ताज़ी और फ्रेश हैं, इससे इसमें फ्रेशनेस भी आएगी और अच्छा फ्लेवर भी आएगा। तो और ताजगी और फ्लेवर देने के लिए हम एक कुछ टुकड़े यहाँ पर अदरक भी कट करके डालेंगे ताकि अच्छे से ग्राइंड हो जाए। हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। हमने इनको यहाँ पर ग्राइंड कर लिया है। अब चाहिए हमें एक मिक्सिंग बाउल जिसमें हम सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड करेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम डालेंगे दही वाला बैटर, जिसमें हमने ग्रीन चिल्ली, अदरक वगैरह डालकर ग्राइंड किया है। और अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच यहाँ पर सेंधा नमक, जो कि हम vart में खाते हैं, और फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर भुने जीरे का पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा। साथ ही मैं यहाँ पर ये डाइजेशन में भी हेल्प करेगा। अब डाल देते हैं इसमें samaa के चावलों का आटा और अच्छे से इसको मिला लेंगे। पानी हम एकदम नहीं डालेंगे, जितना हमें यहाँ पर पानी की आवश्यकता लगेगी तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे। हमने जो यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में दही वगैरह ग्राइंड किया था उसी में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि जो मसाले वो भी निकल जाए, और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। हमें इसका बिल्कुल पतला भी बैटर नहीं बनाना है, इसका बैटर हमने थोड़ा सा गाढ़ा रखना है, हमने फ्लफी सा फ्लफी से ये नाश्ता बनाकर तैयार करना है। तो इस तरीके का हमें इसको बैटर चाहिए। आप किसी भी चम्मच या स्पून या इस तरीके से विस्कर से अच्छे से इसको फेंट लीजिएगा दो तीन मिनट तक, ताकि अच्छे से फ्लफी भी हो जाए और इसमें यहाँ पर शाइनिंग भी आ जाए। साथ ही में इसमें डालेंगे हम शिमला मिर्च। तो आप यदि ग्रीन चिली खाते हो तो ज़रूर से आप शिमला मिर्च भी खाते हो। तो यहाँ पर मैंने दो तरीके की शिमला मिर्च ली है। साथ ही मैं एक छोटे साइज़ की यहाँ पर गाजर को भी कद्दूकस कर लिया है। vegetable में होता है ढेर सारा मॉइस्चर, तो तब भी हमने यहाँ पर जो हमने बैटर बनाया है इसलिए पानी की मात्रा कम रखी थी। जब हम vegetable डालेंगे तो इसका मॉइस्चर भी आएगा, तो जो ये हमारा बैटर है थोड़ा सा यहाँ पर पतला हो जाएगा, इसलिए हमें पानी की मात्रा कम ही डालनी है। यदि आपको इसका डोसा बनाकर खाना है तो आप इसको पतला कर दीजिएगा, आपका डोसा बन के तैयार हो जाएगा। इसी से आप आसानी से डोसा भी बना सकते हो। हम आज बना रहे हैं फ्लफी फ्लफी से इसका बहुत ही testy सा नाश्ता। तो इसको हमने फेंट लिया, इसको रखते ढककर तब तक हम बना लेते हैं इसके साथ खाने के लिए एक testy सा रायता। तो रायता बनाने के लिए एक कटोरी मैंने यहाँ पर ताज़ी और फ्रेश दही का इस्तेमाल किया है। अच्छे से इसको फेंट लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अनार के ये दाने। आप जो भी चीज़ें ना खाते हो उसको स्किप कर दीजिएगा। तो गाजर हमने यहाँ पर घिस ली थी, इसको भी डाल देते हैं। साथ ही मैं यहाँ पर डालेंगे सेंधा नमक थोड़ा सा। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ जो हमने यहाँ पर मूंगफली को ग्राइंड किया था। तो मूंगफली को हमने दरदरा सा इसको कूटा था, तो जो इसके चंक्स मुंह में आएंगे खाते टाइम, जब रायता आप खाओगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। दो से तीन चम्मच ऐड कर देंगे। साथ में यहाँ पर फ्लेवर देने के लिए भुने जीरे का पाउडर भी और एक ग्रीन चिल्ली मैंने फिर से यहाँ पर बारीक सी कट कर ली है और कुछ पत्तियाँ यहाँ पर ताज़ी और फ्रेश धनिया की इस तरीके से हम कट करके डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगा, फ्रेशनेस भी आएगी हमारे जो रायता है। इस नाश्ते के साथ यदि आप रायता खाना चाहते हो तो इस तरीके का रायता आपके लिए परफेक्ट और अच्छा भी लगेगा आपको। तो हम इन vegetable को दही के साथ अच्छे से फेंट लेंगे और इसको मिला लेंगे। तब तक हम अपना बैटर भी चेक कर लेते हैं।
और बैटर हमारा देखिए इस तरीके का होना चाहिए। यदि आपको इस तरीके का फ्लफी फ्लफी सा नाश्ता बनाना है तब आप बैटर इस तरीके से रखिएगा। चलिए चलते हैं गैस की तरफ, जहाँ पर हमने यहाँ पर एक पैन लिया है, क्योंकि मुझे छोटे छोटे साइज़ में इन फ्लफी को बनाना है तो मैं यहाँ पर पैन ले रही हूँ। आप तवे पे भी नॉर्मल तवे या आप जो भी आपके पास आयरन वाला तवा है उसमें इसको बना लीजिएगा, अच्छे से आसानी से ये बन जाएंगे। नॉर्मली तवा या पैन जिसमें भी बना रहे हो पहले अच्छे से इसको गर्म कर लीजिएगा। इसका तापमान अच्छा खासा गर्म होना चाहिए। मैंने थोड़ा सा इसमें घी स्प्रेड कर लिया है हल्का सा। अब दो करछी हम इसमें डालेंगे अपना ये बैटर और हल्का सा जितना इसको फैलाना है उतना इसको फैलाएंगे। मुझे थोड़ी सी छोटे साइज़ में चाहिए क्योंकि अब फूल जाते हैं, हमने इसमें दही डाला था। और ऊपर से थोड़ा सा यहाँ पर घी डाल दीजिएगा, या चाहे तो इसकी भी कर सकते हो, ऐसे भी ये बन जाएंगे। इसमें हम कवर कर लेते हैं, इसको इवनली हीट मिलेगी चारों तरफ से ढक्कन लगाने से। अरे जल्दी फास्ट पक के यहाँ पर तैयार होकर अंदर तक इसकी स्टीम भी जाएगी और अंदर तक ये कुक होगा। दो तीन मिनट बाद मैंने इसका कवर हटा लिया था। अब हम पहले इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए ये आसानी से यहाँ पर पूरी तरीके से पैन को छोड़ा है हमने, इसको टॉस किया और इसका कलर तो देखिए आप, जब आप यहाँ पर बैटर को डालते हो पैन में या तवे पे, उसका टेम्परेचर हाई होना चाहिए, उसके बाद आप मध्यम पे कर दें। तो इस तरीके से आपका भी ना तो ये जलेगा, इसमें बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा। हम थोड़ी देर यहाँ पर एक से दो मिनट इसको फिर से ढक्कन लगाएंगे और दूसरी तरफ भी अच्छे से सिकने देंगे ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से पके। तो हम इसका ढक्कन हटा लेते हैं और इसको हम निकाल लेते हैं। ये हमारा जो पहला नाश्ता है फर्स्ट बन के तैयार हुआ है। इसको हम निकाल लेते हैं थाली और प्लेट पे। ये देखिए कितना ज़बरदस्त इसमें कलर आया है और खूब सारी vegetable के साथ जो भी आप vart में इसको खाते हो। अब इसको दूसरी तरफ भी हम पलटा कर देखते हैं तो एक एक करके सारी vegetable इसमें दिख भी रही हैं। तो इसी तरीके से हम आगे भी इसी तरीके के ये नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए हमने पैन हमारा गर्म है, इसमें मैंने थोड़ा सा और घी यहाँ पर डाल दिया है। शुरुआत में हम गैस का फ्लेम हाई पे रखेंगे, यानी कि जो हमारा पैन है उसका हीट अच्छा सा होना चाहिए, तब हम यहाँ पर बैटर डालेंगे। इससे क्या होगा, बढ़िया सा इसमें कलर आएगा और ये जल्दी भी कुक होंगे। तो इस तरीके से जैसे हम डोसे में रखते हैं, जैसे कि तवे को अच्छे से गर्म करते हैं, उसके बाद यहाँ पर मध्यम पे कर देते हैं। तो इसी तरीके से हमने इसका भी करना है। देखिए इसमें ज़बरदस्त सा कलर भी आया, बहुत ही अच्छे से फ्लफी फ्लफी से हमारे नाश्ता बन के तैयार हुए हैं। और सेम तरीके से हम दूसरी तरफ भी थोड़ा सा इसको पका लेंगे, क्योंकि मैंने इसका बैटर जो है दो करछी के बराबर रखा था और ये थोड़ा सा अंदर तक अच्छे से पके। तो हम इनको अब निकाल लेते हैं एक एक करके। ये हमारे अच्छे से फ्लफी बन के तैयार हुए हैं। इसमें हमने ना तो चम्मच का इस्तेमाल किया है, ना तो यहाँ पर करछी का। आसानी से ऐसे हमने टॉस करके इनको निकाला है तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। आप नॉर्मल यहाँ पर लोहे के तवे पे बना रहे हो या कोई सा भी यहाँ पर आप पैन में बना रहे हो या फिर आप नॉन स्टिक पैन में बना रहे हो, उसमें आप आसानी से बना सकते हो।
तो samaa के चावलों के हमारे testy सा यहाँ पर फ्लफी बन के तैयार हुए हैं। बिना vart वाले भी इसको ज़रूर से इंजॉय करना ज़रूर से चाहेंगे। तो आप एक बार ज़रूर से इस recipe को ट्राई करें। vart से लेकर आप बिना vart का भी इसको बना सकते हो और अपने मनपसंद यहाँ पर vegetable ऐड कर सकते हो। तो samaa के चावलों का हमारा ये testy सा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। साथ में हमने जो यहाँ पर रायता बनाकर तैयार किया है, खूब सारी vegetable जो कि खाई जाती है। और यदि आप इसमें से कोई भी vegetable ना खाते हो तो आप उसको स्किप कर दीजिएगा और दही और samaa के चावल से ही आपके ये फ्लफी बन के तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ हमारा रायता भी बन के तैयार हुआ है। ऊपर से हम गार्निश कर लेते हैं थोड़े से यहाँ पर अनार के दाने और कुछ यहाँ पर हमने कुछ लच्छे मैंने यहाँ पर गाजर के भी घिस लिए थे और साथ में ऊपर से यहाँ पर ये खूबसूरत सी धनिया की पत्ती। तो ये लीजिए हमारा vart का testy और हेल्थी सा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। आशा करती हूँ आपको ये recipe अच्छी लगेगी। recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक इसी तरीके की नई हेल्थी सी recipe के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.